नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel AB tech में। आज है 18 जून 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो आज के प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा को लेकर के। तो आप देख सकते हैं लिखा है कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए तैयार हो रहा प्रश्न बैंक, संशोधित पाठ्यक्रम के अनुरूप होगी परीक्षा, अभ्यर्थियों को नई तिथि का इंतजार। आप लोगों की जो परीक्षा है ये नए पाठ्यक्रम के अनुसार करवाई जाएगी। जो पिछले साल यानी पिछली भर्ती में पाठ्यक्रम था वो नहीं होगा, नया पाठ्यक्रम जारी किया गया उसी के अनुरूप परीक्षा होगी और इस समय प्रश्न पत्र बनाए जा रहे हैं। यहाँ नीचे दिया गया है कि उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए प्रश्न बैंक तैयार करा रहा है। इस बार परीक्षा नए सिलेबस के अनुरूप होगी, इसलिए सभी विषयों के प्रश्न पत्र तैयार किए जा रहे हैं। प्रक्रिया अंतिम दौर में है और इसके बाद आयोग असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती परीक्षा की जो तिथि है वो जारी कर देगा। तो जो भी लोग इंतजार कर रहे हैं इस भर्ती परीक्षा के लिए, आप लोग देख लीजिए, आप लोगों की सारी अपडेट है। जैसे ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपकी एग्जाम डेट जो है वो जारी कर दी जाएगी। उम्मीद है कि आपकी जो एग्जाम डेट है जून के अंत तक जारी कर दी जाएगी, ऐसा कई बार न्यूज़पेपर में आ चुका है। ठीक है, प्राचार्य भर्ती के लिए जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, इंटरव्यू है, उसका कार्यक्रम ऑलरेडी जारी किया जा चुका है। आप लोगों को सारी अपडेट है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट है आंगनवाड़ी भर्तियों को लेकर के। तो आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने अभी हाल ही में कहा है कि जिन जिलों ने भर्तियां नहीं निकाली हैं वो लोग हर हाल में 3 जुलाई तक भर्ती का विज्ञापन निकाल दें। ऐसे में प्रतापगढ़ जिले से जो है आंगनवाड़ी भर्तियों का कार्यक्रम आ चुका है, आवेदन पत्र भरे जा रहे हैं। तो अगर पदों की कुल संख्या की बात करें तो यहाँ पर 581 पद हैं कुल मिलाकर के। किस परियोजना के अंतर्गत किस विभाग में कितने कितने पद हैं उसकी पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई। आंगनवाड़ी में कुल मिलाकर के 3 प्रकार के पदों पर भर्तियाँ हो रही हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ती, आंगनवाड़ी मिनी कार्यकर्ती और आंगनवाड़ी सहायिका। ठीक है, ये वेबसाइट दी गई balvikas.gov.in, यहाँ से जाकर के आप आवेदन कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट governmentjobcenter.com के माध्यम से आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम डेट है वो 15 जुलाई 2021 रखी गई है। बात कर लेते हैं tgt pgt को लेकर के। तो दोस्तों यहाँ पर अपडेट दे सकते हैं, tgt pgt को लेकर के अपडेट आई है कि एडेड कॉलेजों को जल्द मिलेंगे 1500 शिक्षक। यहाँ पर बात हो रही है <clears throat> TGT social science के अभ्यर्थियों के बारे में। आप लोग जानते हैं कि टीजीटी सोशल साइंस के कुछ अभ्यर्थियों का इंटरव्यू जो अभी पेंडिंग है, बाकी का हो गया है। तो उसी के बारे में यहाँ पर दिया कि जो इन अभ्यर्थियों का जो इंटरव्यू है वो लगभग लगभग देखा जाए तो जुलाई में हो जाएंगे। ठीक है, और 862 अभ्यर्थियों का इंटरव्यू है जो इसमें बचा हुआ है। जुलाई में इंटरव्यू होने के बाद इसका अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा। इसके अलावा कला के 391, पीजीटी कला के 33, नागरिक शास्त्र बालिका वर्ग के 13, कुल 437 पदों का साक्षात्कार हो चुका है, उनके भी रिजल्ट आपके जुलाई में आ जाएंगे। ठीक है, तो कुल मिलाकर के आप लोगों के पास अपडेट ये है कि आप लोगों के जो भी रिजल्ट वगैरह पेंडिंग है वो आपके जुलाई में आने की सूचनाएं यहाँ पर मिल रही हैं। आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी आ चुकी है कि राजकीय आश्रम पद्धति इंटर कॉलेजों में प्रवक्ताओं की भर्ती आ चुकी है। 124 पदों पर ये भर्तियां हो रही हैं। लोक सेवा आयोग के माध्यम से भर्तियां हो रही हैं। आवेदन इसके आज से ही शुरू हो गए, यानी 18 जून से शुरू हो गई हैं और 19 जुलाई तक इसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। पूरा गवर्नमेंट जॉब है, इसमें बहुत शानदार नौकरी है। आप लोग जानते हैं राजकीय कॉलेज है तो कोई दिक्कत ही वाली बात नहीं है। और इसका संक्षिप्त विज्ञापन जारी कर दिया गया है और जो इसका डिटेल्ड विज्ञापन है आज दोपहर तक जारी कर दिया जाएगा। तो जैसे इसका डिटेल्ड विज्ञापन जारी होता है चैनल के माध्यम से आप लोगों को उसका पूरा एनालिसिस मिल जाएगा, कैसे फॉर्म भरना है सारी प्रक्रिया आपको बता दी जाएगी, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो आप लोग नए वीडियो का इंतजार करिएगा जो आज दोपहर तक या जैसे नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद आपको मिल जाएगा। ठीक है, सारी चीज़ें आपको उसमें सॉल्व कर दी जाएंगी। इसी के चलते यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर भी दिया गया है कि प्रवक्ता के 124 पदों पर होगी भर्ती, आवेदन आज से। आश्रम पद्धति इंटर कॉलेजों के शुरू हुई भर्ती प्रक्रिया। ठीक है, बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर दोस्तों अपडेट है सीबीएसई 12वीं एवं सीबीएसई 10वीं के रिजल्ट को लेकर के। तो लिखा है सीबीएसई 12वीं के मूल्यांकन का फार्मूला तय, नतीजे 31 जुलाई तक। सुप्रीम कोर्ट ने खारिज की परीक्षा रद्द करने के खिलाफ याचिका, सीआईएससी का फार्मूला भी मंजूर। तो कुल मिलाकर के 12वीं के जो फार्मूला है वो दे दिया गया है। अब जो है आपका रिजल्ट है जो है 31 जुलाई तक आ जाएगा। लिखा है 30 30 40 के फार्मूले से तय होंगे नतीजे, यानी ये आप लोग देख सकते हैं 30 30 40 के आधार पर फार्मूले जो आपका रिजल्ट है वो बनाया जाएगा। 10वीं बोर्ड के सबसे ज़्यादा स्कोर करने वाले 3 विषयों होंगे आधार पर। इसी तरह 11वीं की सभी परीक्षाओं के निकलेगा औसत, 11वीं की जो पांचों परीक्षा उनका औसत निकाल करके आपका रिजल्ट बनाया जाएगा। सीबीएसई जो 10th class के नतीजे हैं वो 20 जुलाई तक संभव, यहाँ पर बताया गया कि 20 जुलाई तक आपका जो रिजल्ट है वो आ सकता है सीबीएसई 10th class का। वहीं पर 12th class की बात की गई तो आपका जो रिजल्ट है 31 जुलाई तक आ जाएगा। मतलब इसी तरीके से यूपी बोर्ड के जो स्कूल हैं यहाँ पर भी मूल्यांकन फार्मूला लगभग लगभग तय हो गया है। कैसे रिजल्ट बनेगा तो इसको लेकर के यहाँ पर देखे दिया गया है कि यूपी बोर्ड के हाई स्कूल व इंटरमीडिएट के 56 लाख विद्यार्थियों की प्रोन्नति का फार्मूला लगभग तय कर लिया गया है। माध्यमिक शिक्षा विभाग की उच्च स्तरीय कमेटी द्वारा तैयार फार्मूले में इंटरमीडिएट के विद्यार्थियों को हाई स्कूल के 50% अंक तथा कक्षा 11 के 40% अंक व इंटर के प्री बोर्ड के 10% अंक, यानी 50, 40, 10 के हिसाब से इंटर का फार्मूला बनाया जाएगा। उधर हाई स्कूल के परिणाम को कक्षा 9 के 50% अंक व कक्षा 10 की प्री बोर्ड परीक्षा के 50% अंकों को जोड़ करके बनाया जाएगा। सोमवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के सामने विभाग की ओर से प्रोन्नति का फार्मूला रखा जाएगा और इस पर अंतिम मुहर लगाई जाएगी। तो कुल मिलाकर के सोमवार को सारी स्थिति क्लियर हो जाएगी। जैसे मुख्यमंत्री की मुहर लग गई वैसे ही मान लीजिए सब ओके हो गया और आपका जल्द ही रिजल्ट आ जाएगा। तो यूपी बोर्ड छात्रों के लिए भी अपडेट है कि आप लोगों के जो फार्मूला है वो लगभग लगभग तय माना जा रहा है। AKTU की बात कर लेते हैं तो लिखा है कि UPCET से ही होंगे MBA के दाखिले। विश्वविद्यालय ने आवेदन तिथि खत्म होने के 4 दिन पहले जारी किया आदेश। जो लोग MBA करना चाहते हैं उनको भी UPCET के माध्यम से ही प्रवेश मिलेगा। UPCET के लिए ऑनलाइन आवेदन इस समय शुरू हुए, 4 दिन शेष हैं। तो अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं, MBA करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं UPCET के माध्यम से। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। पुलिस विभाग में दोस्तों एक नई भर्ती आ रही है आप लोगों के लिए। 2937 पदों पर पुलिस विभाग में भर्तियां हो रही हैं। कौन कौन से पद हैं तो यहाँ पर लिखा गया कि इसमें कंप्यूटर ऑपरेटर के 693 पद हैं, रेडियो शाखा में 2244 पद रिक्त हैं। इनकी भर्तियां जो है पुलिस विभाग शुरू करेगा और इसका टेंडर जो है जारी कर दिया गया। एजेंसी का चयन होने के बाद ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। तो आप लोग देखें पुलिस विभाग में लगभग 9500 पदों पर भर्तियां कंप्लीट हो गई हैं, ऑनलाइन आवेदन कंप्लीट हो गए हैं। बहुत सारे अभ्यर्थी जो पुलिस SI की में डेट बढ़ाने की मांग कर रहे हैं, तो सूचना मिल रही है कि आप लोगों की डेट अब नहीं बढ़ाई जाएगी, ऑलरेडी कई बार डेट बढ़ा दी गई है। इसके बाद ASI steno की जो भर्ती है उसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू है, अगर आप चाहते हैं तो कर सकते हैं उसमें। और यहाँ पर भी आप लोगों के लिए लगभग 3000 पदों पर भर्तियाँ जल्द ही देखने को मिलेंगी पुलिस विभाग में। उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा को लेकर के बात कर लेते हैं तो उत्तर प्रदेश में जो बीएड की प्रवेश परीक्षा है वो 8 जुलाई को करवाई जाएगी। इसका जो पूरा डिटेल्ड कार्यक्रम है वो जारी कर दिया गया है। परिणाम 5 अगस्त को जारी किया जाएगा, 18 जुलाई को परीक्षा होगी। ठीक है, यहाँ पर पूरी चीज़ें दी गई हैं कि बीएड का सत्र 30 अगस्त से शुरू होगा। उल्लेखनीय है कि पहले 19 मई को परीक्षा होनी थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। अब यहाँ पर जो है वो रिवाइज जो कार्यक्रम है वो जारी किया गया। तो जो भी लोग बीएड के छात्र हैं वो देख लें, 8 जुलाई को आपकी परीक्षा होगी। एक मिनट दोस्तों, बीएड का ये जो कार्यक्रम है आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये नोटिस है जिसमें बताया गया कि परीक्षा आपकी 18 जुलाई को होगी। पेपर में गलत दिया गया है।
ये देखिए यहाँ पर न्यूज़पेपर है, इसमें गलत दिया गया। परीक्षा आपकी 8 जुलाई को नहीं है, परीक्षा आपकी 18 जुलाई को है। यहाँ नीचे सही दिया गया लेकिन ऊपर यहाँ पर गलत दिया गया, ठीक है। तो 18 जुलाई को आपकी परीक्षा है। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यूपीटीटी के ऑनलाइन आवेदन को लेकर के अपडेट है कि अब यूपीटीटी 2020 के आवेदन का इंतजार। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीटी 2020 का आवेदन अब शुरू होने का इंतजार है। वजह शासन ने यूपीटीटी के प्रमाण पत्र को आजीवन मान्य कर दिया, लेकिन नए विज्ञापन के संबंध में अभी निर्देश नहीं दिया है। ज्ञात हो कि कोरोना संकट की वजह से संस्थान ने 11 मई को विज्ञापन जारी नहीं किया था। यूपीटीटी प्रक्रिया कराने के लिए, शुरू कराने के लिए अनुमोदन का इंतजार है। तो उम्मीद है कि जल्द ही इसको मंजूरी मिल जाएगी। इसके बाद ऑनलाइन आवेदन यूपीटीटी के भी शुरू हो जाएंगे। बहुत समय से अभ्यर्थी जो मांग कर रहे थे कि यूपीटीटी के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू किए जाएं, जो कि अब इंतज़ार उनका बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों ये हो गई आज की सारी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।